तो दोस्तों नमस्कार, आप लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है। मैं आज आप लोग को बताने वाला हूं कि अगर आपके पास सीएससी आईडी है और आप बिल भुगतान करने में असमर्थ हैं या फिर भर नहीं पा रहे हैं तो आपको करना क्या होगा, पूरी कंप्लीट प्रोसेस आपको बताएंगे। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि न्यू न्यू वीडियो आपको मिलते रहे। यहाँ पर आपको सीएससी लॉगिन अपना कर लेना है और फिर उसके बाद आपको यहाँ पर आपका होम बटन के ऊपर चले जाना है। होम डैशबोर्ड डैशबोर्ड पे जब जाएंगे तो हमारा ये न्यू पेज यहाँ पर जो फीचर होता है ऑटोमेटिकली शो हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर अभी शो हो रहा है। यहाँ पर बताया गया है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक बिल या इलेक्ट्रिसिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस पर आप क्लिक करते हैं उसके बाद न्यू पेज ओपन हो जाता है। दोस्तों न्यू पेज ओपन होने के बाद यहाँ पर आप सीएससी से बिल जमा भुगतान जब करते थे तो बिल पेमेंट पे क्लिक करते थे। फिर उसके बाद अगेन आपको यहाँ पर अपने जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं स्टेट लिखते हैं। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग जिस भी विद्युत का निगम है आप अपने अकॉर्डिंग फीटर चूज कर लेते थे। तो यहाँ पर देखिए आपको रूरल आपको या अर्बन अपने अकॉर्डिंग जो चूज करते हैं। अगर आप रूरल से बिलोंग करते हैं या शहरी से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे आपको अर्बन सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप ग्रामीण से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर आपको रूरल सेलेक्ट करना पड़ता था। तो चलिए हम यहाँ पे सेलेक्ट जैसे ही आपको दिखाते हैं, यहाँ पे इसको जैसे ही सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आ रहा है this service deactivate for this time apply try try again. तो इसका मतलब दोस्तों ये हुआ कि ये जो सर्विस है अभी डीएक्टिवेट की गई है, लेकिन दोस्तों इसका डीएक्टिवेट नहीं किया गया है। इसका हम मेन रीजन बता रहे हैं क्या होने होगा। इसका कुछ नहीं करना है आपको, बस ये आपने जो सीएससी आईडी है उसको एक बार रिफ्रेश कर लेना है। जिसे रिफ्रेश कर लेंगे आपकी जो भी इसके ये पुराना वाला वेबसाइट इसके अकॉर्डिंग आपका खुला हुआ है, अभी आपको रिफ्रेश करना है। रिफ्रेश कहाँ से करना है, रिफ्रेश करने के लिए यहाँ पर देखिए रिफ्रेश कॉन्फ़िगरेशन का यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली आप आपका ये जो सीएससी आईडी है रिफ्रेश हो जाएगी, जो नई सर्विस है आपकी एक्टिवेट शो होगी। अब आप सीएससी आईडी के अकॉर्डिंग बिल पेमेंट करेंगे तो बिल आपका जमा होगा। तो चलिए हम बिल पेमेंट दिखाते हैं आपको। यहाँ पर दोस्तों आ चुके हैं। आने के बाद इलेक्ट्रिसिटी पे क्लिक करते हैं। जैसे इलेक्ट्रिसिटी पे क्लिक करेंगे उसके बाद बिल पेमेंट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे बिल पेमेंट पे जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद आपको जैसे जैसा कि हमने बताया था जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं अपना स्टेट लिखेंगे। फिर उसके बाद अपने अकॉर्डिंग आपको देखिए पहले तो बहुत सारे ऑप्शंस हो रहे हैं, लेकिन अब देखिए आपने जैसे ही रिफ्रेश किया आपका बहुत सारे कॉलम खत्म हो गए हो गए, क्योंकि दोस्तों अब इलेक्ट्रिसिटी में बदलाव बदलाव किया गया है। अब आपको क्या करना है, आपको पश्चिमी या पूर्व पूर्वांचल अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप शहरी से हैं तब भी पूर्वांचल विद्युत निगम सेलेक्ट करिएगा। जैसे हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया, अब देखिए हमारा यहाँ पे सी ए या अकाउंट नंबर मांगा जा रहा है। तो दोस्तों बता दें, अकाउंट नंबर आपको दस अंक का होता है, अभी बदलाव किया गया है। अकाउंट नंबर आपको अगर नहीं मालूम है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं इसको भी जानकारी आपको दे दूंगा। तो यहाँ पर जो भी आपके पास दस एक अंकों का अकाउंट नंबर है, अकाउंट नंबर फिल करके देख लेते हैं। हमने अपना अकाउंट नंबर डाल दिया, फिर उसके बाद फेच बिल पे क्लिक करेंगे। जैसे ही फेच बिल पे क्लिक करेंगे, फिर उसके बाद देखिए हमारा यहाँ पर जो भी कैंडिडेट है का नाम है वो कैंडिडेट का नाम शो होता है। फिर उसके बाद कितना अमाउंट है, अमाउंट शो होता है। अब आपको यहाँ से बिल पेमेंट आसानी से आप कर सकते हैं। दोस्तों एक चीज़ और बता दें, बहुत सारे कस्टमर जैसे दुकानदार ऐसे हैं कि ये बोल रहे हैं सर मैंने अपना बिल तो पेमेंट सीएससी के अकॉर्डिंग कर दिया लेकिन रसीद रिसिप्ट नहीं निकले, तो उनको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो सी जो आप बिल जमा करते हैं वो इसमें बताया जाता है कि ये जो बिल जमा करेंगे वो आपका 24 से 48 घंटे के अंदर अंदर अपडेट हो जाएगा। कस्टमर से कहना है सर आप 48 घंटे के बाद आप आकर रिसिप्ट ले सकते हैं, क्योंकि 48 घंटे के अंदर अंदर आपके मेल आईडी पर जो आपने सीएससी आईडी से सीएससी आईडी में अपना मेल आईडी जोड़े थे उस मेल आईडी पे आपको रिसिप्ट भेज दी जाती है। तो कस्टमर से 48 घंटे का वेट करने के लिए कहा कह दिया जाता है। आप आसानी से आप बिल निकाल सकते हैं। अगर आप डायरेक्टली चेक भी करोगे तो उतना ही अमाउंट दिखाएगा, जब 48 घंटे बाद चेक करोगे तभी आपका दिखाएगा कि आपका बिल पेमेंट हो चुका है। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे जो भी आपका सीएससी अकॉर्डिंग आपका पिन बनाए थे, CSC वैलेट पिन, पिन डालेंगे और फिर उसके बाद यहाँ पर पेन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों हमारे अभी सीएससी में इतना बैलेंस नहीं है, इसलिए इन कैंडिडेट का हम जमा नहीं कर पाएंगे। तो आपको हमने बताया कि सीएससी से आप जो है बिल पेमेंट कैसे कर सकते हैं। तो इसी तरीके का टेक्निकल और एजुकेशनल दोनों टाइप के वीडियो प्राप्त करने के लिए ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, थैंक यू दोस्तों, बाय।